चलिए अब हम पढ़ने वाले हैं इंडियन ज्योग्राफी के अंतर्गत भारत की जनसंख्या, और यह हमारा इंडियन ज्योग्राफी का लास्ट टॉपिक, ठीक है। इसके बाद जो है हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा, कंप्लीट इंडियन ज्योग्राफी। तो हम इसमें जो है बेसिक रूप से भारत की जनसंख्या हम देखेंगे, भारत की जनसंख्या जो पॉपुलेशन है उससे उसी के बाद में हम देखेंगे इसमें जो जनगणना 2011 है उसके अनुसार जो भारत की जनसंख्या है उसमें क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलेगी, सारी चीज़ यहाँ पर कवर करने वाले हैं। तो किसी क्षेत्र में निवास करने वाले जो व्यक्ति होते हैं उसकी जो कुल संख्या होती है उसको क्या बोला जाता है, जनसंख्या। तो इसमें हम उसी के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ देखिए सबसे पहली बात हम देख सकते हैं जनसंख्या एवं जनगणना क्या होती है। तो देखिए किसी क्षेत्र विशेष में निवास करने वाली जनसंख्या का एक निश्चय निश्चय जो समय होता है, निश्चित समय है में की जाने वाली जो गणना होती है उसको क्या बोला जाता है, जनगणना बोला जाता है। भारत में जनगणना प्रत्येक 10 वर्ष के अंतराल में की जाती है और विश्व की दशकीय जनगणना की शुरुआत की अगर बात करें तो ये 1790 में इसकी शुरुआत की गई थी अमेरिका के अंतर्गत। इसके बाद कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट है, जैसे कि दशकीय वृद्धि होती है। जनसंख्या वृद्धि की अगर बात करें तो किसी निश्चित अवधि के दौरान किसी निश्चित क्षेत्र में निवासियों की जो संख्या होती है उसमें परिवर्तन जो होता है उसे हम जनसंख्या वृद्धि के रूप में निरूपित करते हैं। यह वृद्धि एक तो धनात्मक हो सकती है, प्लस में हो सकती है, या फिर ऋणात्मक यानी कि माइनस में हो सकती है। इसके बाद एक होती है प्राकृतिक वृद्धि दर, आ, मतलब किसी क्षेत्र विशेष में एक वर्ष या फिर निश्चित अवधि में वहाँ के निवासियों के कुल जन्म तथा जो मृत्यु है उसके बीच का जो अंतर होता है प्राकृतिक वृद्धि दर कहलाता है। इसी के साथ में देखिए प्राकृतिक वृद्धि यानी कि कुल जन्म माइनस कुल मृत्यु, इससे बोला जाता है प्राकृतिक वृद्धि। फिर जन्म दर की अगर बात करें तो एक वर्ष या किसी क्षेत्र की जो प्रति 1000 जनसंख्या होती है उसमें जीवित जन्म लेने वाले शिशुओं की जो संख्या होती है उसको वार्षिक जन्म दर कहा जाता है। उसी के जैसे मृत्यु दर होती है तो किसी क्षेत्र में जो है एक वर्ष के अंतराल में उसकी प्रति 1000 जनसंख्या में मरने वालों की संख्या को वार्षिक मृत्यु दर कहा जाता है। प्रजनन दर की अगर बात करें तो एक स्त्री के जीवन काल यानी कि हम बोल सकते हैं 15 से लेकर उनचास वर्ष में जन्म लेने वाले बच्चों की औसत जो संख्या होती है वो कहलाती है प्रजनन दर। साथ ही साथ हम देखें यहाँ तो एक और एक दो फैक्ट और देख लेते हैं, जैसे कि एक मातृ मातृत्व मृत्यु दर। तो मातृत्व मातृ मृत्यु दर से क्या आशा है कि प्रति एक लाख जो जीवित जन्म जन्मे जन्मों पर, मतलब एक लाख जीवित जन्मों पर मरने वाली जो माताएं होती है उनकी संख्या को मातृत्व मृत्यु दर में कैलकुलेट किया जाता है। बाल मृत्यु दर की अगर बात करें तो बाल मृत्यु दर से क्या आशा है कि किसी वर्ष में जीवित बच्चों की जो संख्या होती है उसके संदर्भ में एक से चार माह के बीच मृत बच्चों की संख्या, उसको क्या बोला जाता है, बाल मृत्यु दर। फिर आप जनसंख्या घनत्व समझते ही होंगे।
मतलब एक किलोमीटर का जो दायरा होता है चारों तरफ से, उसे प्रति वर्ग किलोमीटर की संख्या दी जाती है। तो प्रति वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में निवास करने वाली जो औसत जनसंख्या होती है उसको जनसंख्या घनत्व बोला जाता है। कृषि घनत्व की अगर बात करें तो यहाँ देखिए किसी देश के कुल कृषि क्षेत्रफल तथा उस देश में कुल कृषि में संलग्न जो जनसंख्या होती है उसके अनुपात को कृषि घनत्व दर कहा जाता है। पोषक घनत्व या कायित्व घनत्व की अगर बात करें तो यहाँ देखिए किसी देश की कुल जनसंख्या और उस देश में उपलब्ध कुल कृषि योग्य भूमि के अनुपात को कायिक या फिर या कायिक घनत्व या फिर पोषक घनत्व कहा जाता है। लिंगानुपात, लिंगानुपात की अगर बात करें तो किसी क्षेत्र में प्रति हजार यानी कि एक हजार पुरुषों पर जो महिलाएं की संख्या होती है उनको बोला जाता है लिंगानुपात, ठीक है। साक्षरता की अगर बात करें तो साक्षरता में क्या शामिल होता है, सात वर्ष और उससे अधिक आयु का वह व्यक्ति जो किसी एक भाषा को पढ़ सकता है, लिख सकता है तथा समझ सकता है, वो कहलाता है साक्षर। साथ ही साथ सात वर्ष और उससे अधिक आयु वाली कुल जनसंख्या में साक्षरों की जो प्रतिशत होती है उसको जनसंख्या की साक्षरता दर कहा जाता है, ठीक है। इसके अलावा हम यहाँ देखें तो जनगणना और जो संविधान की अगर बात करें तो संविधान में जनगणना को अनुच्छेद नंबर 246 के तहत देश की जनगणना कराने का दायित्व केंद्र सरकार को सौंपा गया है और केंद्र सरकार यह कार्य गृह मंत्रालय यानी कि जो होम मिनिस्ट्री होती है उसके अंतर्गत जो जनगणना विभाग है उसके माध्यम से करती है। जनगणना जो होती है संविधान की सातवीं अनुसूची की संघ सूची यानी कि तीन प्रकार की लिस्ट होती है, एक तो सेंट्रल लिस्ट, स्टेट लिस्ट और एक कॉन्करेंट लिस्ट। तो सेंट्रल लिस्ट जिसे हम संघ सूची बोलते हैं, संघ सूची का विषय है जनगणना और जनगणना संघ सूची के विषय क्रमांक 69 पर यहाँ पे लिखित है। और जनगणना संगठन का जो सर्वोच्च अधिकारी भारत का महापंजीयक या फिर जनगणना आयुक्त होता है जो देश भर में जनगणना संबंधी कार्यों को निर्देशित यानी डायरेक्ट करता है तथा जनगणना आंकड़ों को भी जारी करता है। जनगणना का इतिहास देख लेते थोड़ा सा। भारत में जनगणना की शुरुआत अगर देखें तो अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में चालू हुई थी, लेकिन ये अनियमित जनगणना थी। वहीं अगर नियमित जनगणना की बात करें तो ये अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में शुरू हुई और इस दौरान जो है भारत के जनगणना आयुक्त प्लेडन थे। वर्ष अठारह सौ इक्यासी की अगर बात करें तो वर्ष अठारह सौ इक्यासी के बाद से निरंतर दस वर्ष के अंतराल में जनगणना कराई जा रही है। स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी और इसके जनगणना आयुक्त हम हमें देखने को मिलते हैं आर ए गोपाल स्वामी, ठीक है। बात करते हैं जनगणना 2011 की। 2011 मतलब जिसके आंकड़े हम अभी पढ़ने वाले हैं। तो जनगणना 2011 जो थी भारत की पंद्रहवीं जन स्वतंत्र भारत, मतलब यहाँ देखिए जनगणना भारत की पंद्रहवीं थी, परंतु स्वतंत्र भारत की अगर देखें तो यहाँ सातवीं जनगणना इसको बोला जाता है। और इसके आयुक्त को मतलब जो जनगणना आयुक्त की अगर बात करें तो सी डॉक्टर सी चंद्रमौली थे। इन्होंने इनके नेतृत्व में दो चरणों में ये संपन्न हुई, ठीक है।
यहाँ देखिए जनगणना संदर्भित तिथि है इसकी एक मार्च 2011 और संदर्भित समय की अगर बात करें तो देखिए जीरो जीरो यानी कि रात के जो बारह बजे है, ठीक है, उसकी बात कर लेते हैं यहाँ पे। जनगणना आदर्श बात हमारी जनगणना हमारा भविष्य था। शुभंकर की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है प्रगणा यानी शिक्षिका, और जनगणना का जो खर्च है बाईस सौ करोड़ हमको देखने को मिलता है। फिर जनगणना 2011 में पहली बार क्या हुआ तो देखिए एनपीआर नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर यहाँ देखने को मिला पहली बार। इसके बाद पहली बार जाति आधारित जनगणना संपन्न हुई 1931 में ये प्रयास किया जा रहा था परंतु हो नहीं पाई थी। पहली बार जो है बेघरों की जनगणना यहाँ पे हुई, पहली बार किन्नरों की जनगणना यहाँ देखने को मिलती है, ठीक है, तो थर्ड जेंडर होते उनकी। इसके अलावा भारतीय जनगणना रजिस्टर एनपीआर की अगर बात करें तो देश के सभी नागरिकों के संबंध में विशिष्ट सूचना एकत्रित करके इस डाटाबेस को तैयार करने का कार्य जो है शुरू किया गया और इसमें सत्रह राज्यों व दो केंद्र शासित प्रदेशों के सामान्य निवासियों के बारे में यानी कि पाँच वर्ष तथा उससे अधिक के जो थे उनको एकत्रित किया गया सूचना तथा उनका जो बायोमेट्रिक डेटा है वो भी एकत्रित किया गया, ठीक है, ये चीज़ हमको देखने मिलती है। कुछ आंकड़े हम देख लेते हैं तो भारत की जो जन जनसंख्या की अगर बात करें तो एक दशमलव इक्कीस जो है करोड़ देखने को मिलती है, मतलब यहाँ पे 121 करोड़ हम बोल सकते हैं नॉर्मली, परंतु आपके बाद का भी डाटा आप थोड़ा बहुत यहाँ देख सकते हैं। फिर भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या कितना प्रतिशत है, सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत है। पुरुष जनसंख्या की अगर बात करें तो देखिए यहाँ पे आ, देखिए सेवन पॉइंट सिक्स आपको देखने को मिलता है, सेवन पॉइंट सिक्स टू देखने को मिलता है। और यहाँ आपको देखिए जो है ये जो है फिफ्टी वन परसेंट हमको देखने को मिलता है, fifty one point four seven जो टोटल है उसमें, ठीक है। इसके अलावा महिला की जो जनसंख्या है इसकी अगर बात करें तो आपको देखने को मिलता है देखिए 58, यहाँ 76 और यहाँ 58 देखने को मिलता है, जो कि 48, अ, 48% लगभग देखने को मिलता है। लिंगानुपात नौ सौ तिरालीस है, 933 था 2001 में, जिसमें काफ़ी हद तक जो है सुधार हुआ। जनसंख्या घनत्व की अगर बात करें तीन सौ बयासी प्रति वर्ग किलोमीटर 2011 में और 325 थे 2001 में। शिशु लिंगानुपात 919 और पहले 927 था, परंतु यहाँ देखिए कमी हुई है, यानी कि ये घटा हुआ है इसका डेटा। इसके बाद वार्षिक वृद्धि दर 1.46 देखने को मिलता है 2000, अ, मतलब यहाँ पे जो है 2011 के अनुसार प्रतिशत। दशकीय जनसंख्या वृद्धि की अगर बात करें सत्रह दशमलव सात है 2011 में। नागालैंड की वृद्धि दर जो है ऋणात्मक में रही, ठीक है, 1.6 प्रतिशत। साक्षरता दर की अगर बात करें चौहत्तर परसेंट है, पुरुष साक्षरता eighty two point one four है, महिला साक्षरता की अगर बात करें तो 65.46 है। शहरी जनसंख्या 31.2 देखने को मिलेगा, ग्रामीण जनसंख्या 62.8, निर्धनता इक्कीस दशमलव नौ दो, क्रियाशील जनसंख्या का अगर बात करें तो यहाँ पे हमको 39.7 देखने को मिलता है। शिशु मृत्यु दर 47% और मातृत्व मृत्यु दर 221, ठीक है, तो ये चीज़ हमको देखने को मिलता है। कुछ और यहाँ देख लेते हैं हम, उसके बाद हम जो है क्वेश्चन को यहाँ पे हल करेंगे, ठीक है। तो कुछ बेसिक चीज़ें हमने देखे यहाँ पे और देख लेते हैं यहाँ पे।
तो देखिए यहाँ एक तरफ सर्वाधिक दिया, एक तरफ न्यूनतम दिया। सर्वाधिक किसमें हो सकते हैं? देखिए सर्वाधिक जनसंख्या प्रतिशत वाले जो राज्य है वो उत्तर प्रदेश देखने को मिलता है, महाराष्ट्र, बिहार, बंगाल। और न्यूनतम की अगर बात करें तो न्यूनतम आपको सिक्किम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और गोवा देखने को मिलता है। फिर सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले राज्य, सबसे बड़ा राजस्थान है, उसके बाद मध्य प्रदेश है, फिर महाराष्ट्र है, फिर उत्तर प्रदेश। न्यूनतम क्षेत्रफल की अगर बात करें सबसे छोटा गोवा है, फिर सिक्किम है, फिर त्रिपुरा है। उसके बाद हम देखें यहाँ पे तो सर्वाधिक जो है न्यूनतम दशकीय वृद्धि वाले राज्य, तो देखिए मेघालय सबसे आगे देखने को मिलता है, अरुणाचल प्रदेश, फिर फिर बिहार, फिर मिजोरम। और न्यूनतम दशकीय वृद्धि की अगर बात करें तो देखिए ये सर्वाधिक है, ठीक है। और यहाँ पे न्यूनतम दशकीय वृद्धि का अगर बात नागालैंड है, केरल है, गोवा और आंध्र प्रदेश। फिर उसके बाद देखिए सर्वाधिक न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाले राज्य बिहार है, पश्चिम बंगाल है, उसके बाद अगर देखें तो केरल है, उत्तर प्रदेश। और न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाले राज्य अरुणाचल प्रदेश, जहाँ सबसे कम जनसंख्या निवास करती है प्रति वर्ग किलोमीटर के हिसाब से, मिजोरम है, उसका सिक्किम, नागालैंड। फिर नीचे देखें तो सर्वाधिक लिंगानुपात वाले राज्य केरल सबसे अधिक है, तमिलनाडु है, फिर आंध्र प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़। और न्यूनतम लिंगानुपात आपको देखने को मिलेगा हरियाणा, सिक्किम, पंजाब और उत्तर प्रदेश में, ठीक है। इसके अलावा और चीज़ें आप देख सकते हैं, यहाँ देखिए सर्वाधिक एक तरफ है शिशु लिंगानुपात सबसे ज़्यादा मिजोरम में, मेघालय, फिर उसके बाद छत्तीसगढ़, फिर अरुणाचल प्रदेश। और न्यूनतम साक्षरता दर की अगर बात करें तो बिहार सबसे कम साक्षर है, फिर अरुणाचल प्रदेश है, फिर राजस्थान है, झारखंड है। फिर सर्वाधिक साक्षरता वाले की अगर बात करें तो यहाँ देखिए जो केरल है सबसे अधिक साक्षर है, मिजोरम है, फिर गोवा है, फिर त्रिपुरा। और न्यूनतम यहाँ देख सकते हैं, देखिए न्यूनतम शिशु लिंगानुपात जो ऊपर का है ये इसके साथ में था, ठीक है। न्यूनतम लिंगानुपात की अगर बात करें तो हरियाणा है, ठीक है। उसके बाद हम देखें तो यहाँ देखिए पंजाब, राजस्थान, उत्तराखंड है। और उसके बाद सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या आपको देखने को मिलेगी कहाँ पे, उत्तर प्रदेश में, बिहार में, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र में। और ग्रामीण न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या गोवा में सबसे कम देखने को मिलेगी, फिर मिजोरम, फिर गो ये गोवा दो बार आ गया, अरुणाचल प्रदेश है। उसके बाद सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या आपको सबसे अधिक महाराष्ट्र में देखने को मिलेगी, फिर उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल। और न्यूनतम में आपको सबसे कम शहरी जनसंख्या है नगरीय जनसंख्या सिक्किम में, फिर अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड। उसके बाद एसटी जनसंख्या यानी कि अनुसूचित जनजाति वाली की अगर बात करें मध्य प्रदेश सबसे आगे है, फिर महाराष्ट्र है, फिर उड़ीसा है, फिर राजस्थान है। न्यूनतम अनुसूचित जनजाति की अगर बात करें हरियाणा हरियाणा जो हरियाणा है सबसे पहले है कम में, फिर पंजाब है, गोवा है, सिक्किम, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश। और एससी की अगर बात करें उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक है, पश्चिम बंगाल में, बिहार में, तमिलनाडु में। और यहाँ देखिए एससी में और देखने को मिलता है, देखिए न्यूनतम अनुसूचित जाति वाली की अगर बात करें तो यहाँ हमको देखने को मिलता है, देखिए मिजोरम, मेघालय और गोवा। सर्वाधिक यहाँ देखिए सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति यानी कि एससी की जनसंख्या प्रतिशत हिमाचल प्रदेश में सबसे ज़्यादा है प्रतिशत के हिसाब से पंजाब, फिर उसके बाद पश्चिम बंगाल, फिर उत्तर प्रदेश। और यहाँ हमको देखने मिलता है न्यूनतम प्रतिशत के हिसाब से एससी मिजोरम में सबसे कम है, फिर उसके बाद मेघालय, फिर गोवा और मणिपुर, जहाँ ये देख सकते हैं। वे देखिए यहाँ सर्वाधिक जो अनुसूचित जनजाति जनसंख्या है मिजोरम में सबसे ज़्यादा है, नागालैंड में, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश। इसके अलावा न्यूनतम अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाले प्रतिशत में अगर देखें तो तमिलनाडु सबसे आगे है, बिहार, केरल और यहाँ देखिए उत्तराखंड है। इसके साथ ही हम देखें तो अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या निवास नहीं करती पंजाब और हरियाणा में। एससी लिंगानुपात की अगर बात करें तो 945 है, आ, मतलब यहाँ जो जनसंख्या का प्रतिशत है वो हमने यहाँ पे देखे, ठीक है। और एसटी लिंगानुपात की अगर बात करें तो 990 है। आ, ये तो प्रतिशत हो गया जनसंख्या का और ये लिंगानुपात हो गया। लिंगानुपात मतलब एक हज़ार पुरुषों में महिलाओं की संख्या और ये जनसंख्या का प्रतिशत होगा टोटल जनसंख्या में। तो ये हमने देखे हैं जनसंख्या के कुछ आंकड़े जो कि हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। अब हम बात कर लेते हैं एक एक करके यहाँ पे सारे जो क्वेश्चन है उनके बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हम देखेंगे, अभ्यास प्रश्न विगत वर्षों में आए हुए I S P C S में, यानी कि जो स्टेट PSC और यूपीएससी में क्वेश्चन आए उनको देखेंगे और कुछ मॉडल क्वेश्चन आंसर को हम देखेंगे, यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जो कि आगामी भविष्य में आने वाले जो परीक्षा है, एग्जाम्स है, उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट सिद्ध होंगे। तो इसी में हम देखें पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन की अगर बात करें यहाँ पे, जनसंख्या बढ़ने का जो भारत में मुख्य मुख्य क्या कारण है? तो देखिए जनसंख्या बढ़ने का मुख्य कारण क्या है कि मृत्यु दर में यहाँ पे कमी हो गई, क्योंकि नई नई टेक्नोलॉजी, नई नई चीज़ें जो है ट्रीटमेंट की आ गई है, तो मृत्यु दर जो है कोई भी बीमारी से व्यक्ति आसानी से नहीं मर पाता, तो मृत्यु दर में क्या हो गई है कमी, इसके कारण जनसंख्या बढ़ने का ये मुख्य कारण हो सकता है, ठीक है। ए नंबर का राइट आंसर है। और इसके संदर्भ में जो जननांग के संक्रमण है उसके द्वितीय चरण में था, द्वितीय चरण में बेहतर स्वास्थ्य सुविधा एवं पौष्टिक खाद्यान्न है, जिस कारण मृत्यु दर में कमी आई और फलस्वरूप जनसंख्या में वृद्धि देखी गई। भारत में दशक 2001 और 2011 में जनसंख्या की वृद्धि थी तो कितनी थी? सत्रह दशमलव छः, सत्रह दशमलव छः इसका राइट आंसर है। जनसंख्या की वृद्धि 2001 से 2011 के मध्य देखने को मिली। निम्न कथनों पर विचार करना है और तथा नीचे दिए गए जो कथन है, कूट है, उसमें से सही उत्तर का चुनाव करना है। तो यहाँ देखिए भारत की जनसंख्या तीव्र गति से बढ़ रही है, बिल्कुल सही है। वर्तमान वृद्धि दर से निकट भविष्य में इसके चीन से आगे बढ़ जाने की संभावना, ये तो 2025 में ही या 27 में हमको ऐसा संभावित किया गया है कि हम चीन से आगे बढ़ जाएंगे। विश्व के प्रत्येक जो छः व्यक्ति है उसमें एक भारतीय है, ठीक है, तो बिल्कुल ये सही है। उसके अलावा भारत की लगभग 40% जनसंख्या गली गरीबी से नीचे स्तर पर है, ये गलत है। तो हमारे तीन बस सही हैं, यानी कि देखिए एक, एक दो तीन, यानी कि ए नंबर का हमारा राइट आंसर है। और यहाँ हम देखें तो देखिए प्रश्नकाल के समय जो है मतलब गरीबी रेखा ने नीचे, गरीबी रेखा ने नीचे जीवन यापन करने वाले जो संख्या चालीस प्रतिशत से कम थी, परंतु देखिए पहले, पहले था प्रश्नकाल के समय, ठीक है, तो अब ये जो है गलत है वर्तमान में। निम्न में से किस राज्य की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो हम देख सकते हैं क्षेत्रफल के हिसाब से राजस्थान बड़ा, परंतु जनसंख्या सबसे अधिक आपको उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगी, ठीक। अच्छा, उत्तर प्रदेश कितने राज्यों की सीमा को टच करता है आपको बताना कमेंट बॉक्स में।
भारत में प्रथम नियमित जनगणना की शुरुआत कब की गई? तो नियमित जनगणना पहले तो हमको देखना है, देखिए दस साल पहले हुई थी लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में, परंतु दस साल बाद यानी कि अठारह सौ इक्यासी में ये रिपन के काल में नियमित जनगणना की शुरुआत हुई, दस वर्षों में हर बार, ठीक है, हर मतलब हर दस वर्ष में ये देखने को मिलती है। अठारह सौ बहत्तर में ही हुई थी अनियमित रूप से। 2011 की जन जनसंख्या के अंतिम आंकड़े के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? तो देखिए सबसे कम जनसंख्या घनत्व यहाँ देखने को मिलता है अरुणाचल प्रदेश में, सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ठीक है। भारत में जननांकिकी इतिहास में महाविभाजन का वर्ष कौन सा है? तो महाविभाजन का वर्ष हमको देखने को मिलता है उन्नीस सौ इक्कीस। उन्नीस सौ इक्कीस जो है महाविभाजन का वर्ष माना जाता है, ठीक है। यहाँ देखिए वर्ष कहा जाता है क्योंकि उन्नीस सौ ग्यारह से इक्कीस के दौरान भारत की जनसंख्या वृद्धि दर पहली बार ऋणात्मक में रही थी, इसलिए उसको महाविभाजन वर्ष बोला जाता है। उसके बाद नेक्स्ट जो है निम्नलिखित जनसंख्या जनगणना वर्षों में से किस में दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर ऋणात्मक रही? तो ऋणात्मक हमने अभी देखे उन्नीस सौ इक्कीस इसका राइट आंसर है। भारत की जनसंख्या में सर्वाधिक औसत वृद्धि घातीय वृद्धि दर जो है दर्ज की गई, तो यहाँ हमको देखने को मिलता है, देखिए सी नंबर का इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ इक्यासी के दशक में। तो यहाँ देख सकते हैं, देखिए इस दशक में सर्वाधिक औसत वृद्धि घातीय वृद्धि दर नौ दशमलव दो रही, जबकि दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह की अगर बात करें एक दशमलव छः दर्ज की गई, ये हमको देखने को मिलता है। निम्नलिखित में से किस किताब में पहली बार जनगणना शब्द का प्रयोग किया गया था? तो जनगणना शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया गया था अर्थशास्त्र में, बी नंबर का राइट आंसर है। और यहाँ देखिए कौटिल्य के द्वारा ये जो रचित ग्रंथ था अर्थशास्त्र, ये आपको देखने को मिलेगा। भारत में पहली जनगणना कब हुई? तो पहली जनगणना यहाँ नियमित और अनियमित नहीं पूछा, यानी कि पहली पूछा है, यानी कि अठारह सौ बहत्तर इसका राइट आंसर है, लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में, ठीक है, लॉर्ड मेयो के शासनकाल में हुई थी अनियमित जनगणना, और नियमित रूप से अठारह सौ इक्यासी में देखने को मिलती है, ठीक है। भारत के जनगणना आयुक्त आयुक्त जो प्लाउडन थे अठारह सौ इक्यासी के बाद निरंतर दस वर्ष के अंतराल में हमको देखने को मिलती है, और उन्नीस सौ इक्यावन में पहली स्वतंत्र भारत की जनगणना हुई थी, और आयुक्त आपको देखने मिलेगा मिलेगा आर ए गोपाल स्वामी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस वर्ष को जनसांख्यिकी जनांकिकीय विभाजन या जनसंख्या के महाविभाजक वर्ष के रूप में घोषित किया गया है? तो उन्नीस सौ इक्कीस इसका राइट आंसर, जो कि हमने पहले ही पढ़ चुके हैं, ठीक है, माइनस में गई थी इस बार जनसंख्या। निम्नलिखित में से किस वर्ष को जो है जनसंख्या के लघु विभाजक वर्ष के रूप में जाना जाता है? लघु विभाजक वर्ष के रूप में जाना जाता है उन्नीस सौ इक्यावन को, उन्नीस सौ इक्यावन इसका राइट आंसर है। लिंग अनुपात से क्या आशय है? तो लिंगानुपात का मतलब होता है एक हज़ार पुरुषों में महिलाओं की संख्या को लिंगानुपात यहाँ पे बोला जाता है। तो यहाँ देख सकते देखिए एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या, ठीक है। और ये जो बी नंबर का राइट आंसर है, हमारे भारत का लिंगानुपात आपको देखने को मिलेगा नौ सौ तिरालीस, दो हज़ार एक में नौ सौ तैंतीस था, यानी कि दस में वृद्धि हुई है, परंतु शिशु लिंगानुपात माइनस में पहुंचा है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखने को मिलता है, निम्नलिखित में से जो है किस वर्ष की जनसंख्या में लिंगानुपात का न्यूनतम स्तर था? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में हमको देखने को मिलता है, ये सी नंबर का राइट आंसर और नौ सौ सत्ताईस था, जो अब तक का भारत में न्यूनतम लिंगानुपात देखने को मिलता है।
2011 की जनगणना के अनुसार जो है कौन से राज्य केंद्र शासित राज्य में सर्वाधिक लिंगानुपात देखने को मिलता है? सर्वाधिक लिंगानुपात यहाँ पे केरल में देखने को मिलता है। और अगर बात करें यहाँ केरल की तो 1000 पुरुषों में दस सौ चौरासी महिलाएं देखने को मिलती है। तमिलनाडु में नौ सौ छियानवे, आंध्र प्रदेश में नौ सौ तिरानवे। तो यहाँ देखिए देखें हमने, और केंद्र शासित प्रदेशों की अगर बात करें तो पुदुचेरी सबसे आगे है दस सौ सड़तीस, फिर लक्षद्वीप है नौ सौ छियालीस, अंडमान निकोबार द्वीप समूह है आठ सौ छियालीस, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में निम्न में से किस राज्य में महानगरीय शहरों की जनसंख्या जो है, शहरों की संख्या सबसे अधिक है? महानगरीय शहरों की संख्या सबसे अधिक कौन सी है? यहाँ देख सकते हैं महाराष्ट्र इसका राइट आंसर है। और इसी में हम देखें तो यहाँ देख सकते हैं, देखिए ऐसे नगर जिनकी जनसंख्या दस लाख या उससे अधिक होती है उसे महानगर कहा जाता है। और जनसंख्या घटते क्रम में जो है मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई और भारत के जो प्रमुख महानगर हमको देखने को मिलते हैं। यहाँ देखिए आपको उत्तर प्रदेश में सात महानगर देखने को मिलेंगे, कौन कौन से आप देख सकते हैं स्क्रीनशॉट लेकर। केरल में अभी आपको सात देखने को मिलेंगे, महाराष्ट्र में छः देखने को मिलेंगे, मध्य प्रदेश में चार, इंदौर, भोपाल, जबलपुर, ग्वालियर, गुजरात में भी चार देखने को मिलेंगे, तमिलनाडु में भी चार देखने को मिलेंगे। उसके बाद आप देखें तो आंध्र प्रदेश में आपको तीन देखने को मिलेंगे, झारखंड में तीन, राजस्थान में तीन, पंजाब में दो और बिहार में एक जो पटना उसकी राजधानी है, ठीक है। नेक्स्ट है जनगणना 2011 के अनुसार निम्न में से किस प्रदेश की जन दशकीय जनसंख्या जो है वृद्धि दर नकारात्मक रही? तो यहाँ देख सकते हैं नकारात्मक कौन सी की रही, नागालैंड की। और नकारात्मक की अगर बात करें देखिए कम यानी कि माइनस जो है जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट यहाँ, जीरो पॉइंट सिक्स यहाँ ऋणात्मक में रही नागालैंड की। और नागालैंड के पश्चात न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि जनसंख्या वृद्धि दर वाले क्रमशः राज्य केरल व गोवा देखने को मिलते हैं। इसके बाद जनसंख्या जनगणना 2011 के अनुसार किस राज्य की जनसंख्या वृद्धि दर सबसे अधिक रही? तो सबसे अधिक रही मेघालय की, ठीक है, मेघालय आपको देखने मिलेगा। और यहाँ देखिए सत्ताईस दशमलव नौ पाँच प्रतिशत देखने को मिलती है। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश और बिहार का स्थान आता है। जनसंख्या 2011 के अनु, जनगणना 2011 के अनुसार भारत की जनसंख्या वृद्धि दर कितनी रही? तो सत्रह दशमलव सात यानी कि देखिए सत्रह दशमलव सात दो परसेंट यहाँ पे जनसंख्या वृद्धि दर रही, ठीक है, जनगणना 2011 के अनुसार। इसके बाद जनगणना 2011 के अनुसार किस संघ शासित प्रदेश की जनसंख्या वृद्धि दर सबसे कम रही? तो ये जो है दादर एवं नागर हवेली, ठीक है, सी नंबर का राइट आंसर 2011 के अनुसार, ठीक है। अच्छा, दो केंद्र शासित प्रदेशों को मिला के एक कर दिया गया है, तो एक दादर नागर हवेली है और एक और कौन सा है वो आपको बताना कमेंट बॉक्स में, ठीक है। टोटल आपको देखने मिलेंगे अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश देखने मिलेंगे वर्तमान में। भारत की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत जो है भाग उत्तर प्रदेश में रहता है? तो यहाँ देखिए सोलह परसेंट के आसपास लगभग जो है जनसंख्या, टोटल जो भारत की जनसंख्या है उसका सोलह परसेंट आपको उत्तर प्रदेश में निवास देखने को मिलेगा, सोलह दशमलव पाँच एक लगभग, ठीक है। भारत और चीन की जनसंख्या वृद्धि की वर्तमान दरों पर भारत किस वर्ष तक दुनिया के सबसे अधिक आबादी वाले देशों में जो है चीन से आगे निकलने की संभावना है? तो जैसे कि मैंने बताया 2025 के आसपास, यानी 2025 इसका राइट आंसर है, इससे आगे निकलने की संभावना है, हालांकि ये चेंज भी हो सकता है, ठीक है।
हाँ, किस देश में सर्वप्रथम दशकीय जनगणना की शुरुआत होती है? तो ये अमेरिका में हुई थी, अमेरिका इसका राइट आंसर है सी नंबर का, ठीक है। और कब हुई थी? 1790 में ये शुरुआत की गई थी। आधुनिक एवं व्यवस्थित ढंग से जनगणना की शुरुआत स्वीडन में सत्रह सौ उनचास में देखने को मिलती है, ठीक है। ऐसे नगर जिनकी जनसंख्या एक करोड़ व उससे अधिक होती है उनको क्या कहा जाता है? उनको बोला जाता है मेगा सिटी। बी नंबर का राइट आंसर है, मेगा सिटी उनको बोला जाता है। अच्छा, कौन कौन सी ये भी आपको पता हो, दिल्ली, मुंबई व कोलकाता भारत की मेगा सिटी के रूप में आती है। फिर उसके बाद भारत जो राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 के अनुसार किस वर्ष तक जनसंख्या स्थिरता प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है? तो 2045 इसका राइट आंसर, 2045 तक ये जनसंख्या स्थिरता प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है, ठीक है। और एक, एक और देखें यहाँ, तो देखिए 2045 तक लक्ष्य रखा गया था पहले, परंतु अब इसको बढ़ाकर 2070 कर दिया गया है। तो ये हमारे यहाँ पे कंप्लीट क्वेश्चन थे किसके संबंध में, जनसंख्या जो थी यानी कि जनगणना 2011 और जनसंख्या भारत की उसके संबंध में। तो यहाँ पे अगर बात करें तो हमारा पूरा कंप्लीट इंडियन ज्योग्राफी यहाँ पे एंड हो जाता है, यानी कि कंप्लीट हो जाता है। तो ये एक, एक ही वीडियो आपको मिल जाएगा पूरा कंप्लीट रूप से भारतीय भूगोल यानी कि इंडियन ज्योग्राफी के नाम से, और आप पार्ट में भी उसको प्राप्त कर सकते हैं, जैसी आपकी सुविधा आप वैसे देख सकते हैं। तो I hope सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, और यहाँ टेलीग्राम चैनल और Discussion जो Group है उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। जो एंड्रॉयड प्ले स्टोर है उसमें जाकर सरकार स्टडी वेव्स एज्युकेशन जो ऐप है उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ सारी चीज़ आपको सीक्वेंस में प्राप्त हो जाएगी, PDF वगैरह और जो लेक्चर है वो सारी चीज़ें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।